जेल में बैठकर कोई अपराधी इतना बवाल मचा सकता है, यह किसी ने भी नहीं सोचा होगा। नाम है lawrence bishnoi. जुर्म की दुनिया का ऐसा नाम जिसने इंडिया से लेकर कनाडा तक अपने नाम का सिक्का चला दिया। Lawrence Bishnoi गैंग कनाडा में तो मशहूर था ही, इंडिया में तब मशहूर हो गया जब माया नगरी मुंबई में पूर्व मंत्री बाबा सिद्दीकी की सरेआम हत्या कर दी गई। यह सिलसिला अब यही नहीं रुक पाया है। सूत्रों के मुताबिक lawrence bishnoi गैंग का अगला निशाना मशहूर कॉमेडियन munawar faruqui हो सकते हैं। नमस्कार, मेरा नाम है सैयद मुजाहिद जैदी और आप देख रहे हैं the leader Hindi. Maharashtra के पूर्व मंत्री बाबा सिद्दीकी की हत्या के बाद गैंगस्टर lawrence bishnoi का अगला टारगेट कॉमेडियन और बिग बॉस सत्रह के विजेता munawar faruqui हैं। बाबा सिद्दीकी की हत्या के बाद से ही वर्तमान में gaming show playground season four की मेजबानी कर रहे munawar faruqui सुर्खियों में है। कॉमेडियन कथित तौर पर बिश्नोई गैंग की हिटलिस्ट में है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मुंबई पुलिस ने इसी वजह से munawar faruqui की सुरक्षा बढ़ा दी है। lawrence bishnoi अभी तक साबरमती जेल में बंद है। बारह अक्टूबर की रात एन सी पी नेता और महाराष्ट्र के पूर्व मंत्री बाबा सिद्दीकी की हत्या की कथित साजिश रचने में बिश्नोई का नाम सामने आया है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो सलमान खान के बाद लॉरेंस बिश्नोई की गैंग के निशाने पर मशहूर कॉमेडियन munawar faruqui हैं। बताया जा रहा है कि पिछले महीने इस खूंखार गैंग उसके बहुत करीब पहुंच गया था। हालांकि इंटेलिजेंस एजेंसी के इनपुट पर पुलिस ने munawar faruqui को वक्त रहते सचेत कर दिया और उसे उस स्थान से निकाल दिया। बताया जा रहा है कि lawrence bishnoi gang Munawar Faruqui के द्वारा हिंदू देवी देवताओं के अपमान से आहत है। बीते कुछ दिन पहले सलमान खान के घर गैलेक्सी पर गोलीबारी की गई थी। इसके बाद सलमान खान की सुरक्षा भी बढ़ा दी गई है। जाहिर है खूंखार गैंगस्टर lawrence bishnoi के जुर्म के आतंक से पूरा बॉलीवुड सहम चुका है। अब देखना होगा कि अपने को जेम्स बॉन्ड कहने वाली मुंबई पुलिस इस खूंखार गैंग से माया नगरी में रहने वाले नामचीन लोगों को कैसे महफूज रख पाती है। अगर हमारी ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।